हलो दोस्तों अन्मपुर्णा होम पेंटर में आपका स्वागत है तो दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त डवल थ्री धुरुबो आज हम फिर आपसे बात करने के लिए आ गए हैं दोस्तों एक नए टपिक के साथ तो आज का जो टपिक है दोस्तों आज इस टपिक में हम जानेंगे दोस्तों ओइल पैट पॉलीस कैसे किया जाता है उसका बेस कोट कैसे बनाते हैं कॉलोर कैसे मिक्सिंग करते हैं पूरा जानकरी हम इस वीडियो में आज हम आपको देंगे दोस्तों तो दोस्तों लेट ना क किस तरह से अपने हाथ का जादू दिखा रहे हैं दोस्तों आप लोग देख सकते हो मेरे बातों पे और वीडियों पे दोनों में फोकुस रखेंगे ताके आपको कोई भी जानकारी मिस ना हो दोस्तों क्योंकि अगर आप मेरे बातों पे और वीडियों में दोनों में अगर ध्यान रखेंगे तो दोस्तों आपका कोई भी टापिक मिस नहीं होगा दोस्तों मिस नहीं होगा तो दोस्तों देखिए आपका दोस्त डबल थरी धुरूब किस तरह से अपने हाथ का जादू दिखा रहे हैं तो दोस्तों आपको भी एक ब्रॉत लेके इसी तरह से आपको बैसकोट वाल पर लगाना है दोस्तों वाल पर जब आप बेस कोट लगाएंगे दोस्तों देखिए किस तरह से आराम से करना है दोस्तों हमने आपके लिए एक छोटा सा वाल लिया है दोस्तों क्योंकि पूरे एरिया में हम अपको अगर करके दिखाएंगे दोस्तों तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा आपके लिए यह लिया है तो हमने इसमें एक तीनीच का ब्रस यूज किया था जो अभी आपने देखा है दोस्तों तो देखिए हमने पूरे एरिया को बेस कोट कंप्लिट कर दिया है दोस्तों तो देखिए दोस्तों हमने पूरे एरिया को कंप्लिट कर दिया है तो आपको को लेके अपने हिसाफ से मिक्स किये हैं दोस्तों तो मिक्स करने के시면 act हमने क्या था तो अब हम रेसा बनाने का कालर मिकसिंग करेंगे दोस्तों जिसमें जो बेश-कूड हमारा था उसके उपर हमको को रेसा बनाना है तो उसी के लिए हमने खाली डिबा लिया और ओरेंज कलर इसमें अभी डाल रहे हैं दोस्तों क्योंकि हमारा जो रेसा बनेगा ओरेंज और देखिए दोस्तों ब्लेक ये दोनों को मिक्स करके हम हम दोस्तों रेसा बनाने का कलर बनाएंगे दोस्तों तो आपके सामने हम प्रस्तुत कर रहे हैं आप देख सकते हो आपको भी इसी तरह से मिक्स करना है दोस्तों जब भी आप मिक्स करें ध्यान से करें ताके अच्छा मिक्सिंग हो सके क्योंकि अगर अच्छा मिक्सिंग कलर अच्छा दिखेगा दोस्तों आपको इसी तरह से आपकी जरूत के अनुसार ही माल बनाएं क्योंकि हमारा एरिया जितना है एरिया के अनुसार ही हम माल बनाते हैं तो अलग से हमने इसमें थोड़ा सा डार्क कलर बनाया है दोस्तों यह डार्क कलर क्या होगा हम जब भी र आपके जादु दिखा रहे हैं दोस्तों आपको भी इसी तरह से जादु करना है दोस्तों अगर आप इसी तरह Start करेंगे दूस्तों तो आराम से रूश्य भी अब ब्रकाँन कई अर्व आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज प्लीज जाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों और कमेंट करके हमें बताए कि दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लग रहा है तो दोस्तों देखिए अभी हम रिसा बनाना कंप्लिट कर रहे हैं है बस हर एयर्या में धिश्क और उससे अखें कर दिए है तो दोस्तों हम आगए चल के दखेंगे कैसे करते हैं क्यasta है इसकल दोस्तों आपको ऊसे ओब सबनाना है तो यृधे दोस्तों हमने जो im दार्क कलर बनाया था तो देखे के इस तरह सांदर लुग दे रहा है तो आपको भी ठोड़ा सा अलग लेकर डार्क कलर बनाएं और बीच कि में कहीं अगर यूज करेंगे तो बहुत सामदार दिखता है दोस्तों तो आप देख सकते हूं कि इतना सामदार देख रहा है हमारा जो रेसा ऑइल पैंट पॉलिस तो आपको भी इसी तरह से बनाना है दोस्तों बनाने के टाइम पर बस एक ही बात मन में रहना चाहिए कि ह हमको कोई भी अगर काम करें तो उसमें दिल से करना चाहिए अगर दिल से करेंगे तो दोस्तों जरूर कर पाएंगे तो दोस्तों अगर आपको हमारे इस वीडियो में कुछ गलत लगता है या कुछ जान नहीं पाए तो प्लिस हमें कॉमेंट करके पूछे दोस्तों ताके ह हम आपको कुछ सिखने और सिखाने के लिए आये हैं तो दोस्तों हम सिखेंगे और सिखेंगे यह दोनों काम करेंगे दोस्तों अगर आप हमें कॉमेंट नहीं करेंगे कुछ पूछेंगे नहीं कुछ बताएंगे नहीं तो दोस्तों कैसे पता चलेगा आपके मन में क्या है तो दोस्तों देखिए पूरे एरिया में कितना सांदार लूप दीख रहा है तो दोस्तों आपको इसी तरह से करना है तो देखिए दोस्तों हमने कंप्लिट कर दिया